मूंगा रत्न के बारे में जानकारी। रत्न शास्त्र में नौ रत्नों का वर्णन मिलता है। इन रत्नों का नौ ग्रहों से संबंध होता है। यहाँ हम बात करने जा रहे हैं मूंगा रत्न के बारे में। मूंगा रत्न का संबंध मंगल ग्रह से है। मंगल को जोश और साहस प्रदान करने वाला ग्रह माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक मूंगा रत्न धारण करने से मंगल का शुभ प्रभाव बढ़ता है और मंगल ग्रह मजबूत होता है। मूंगा लाल, सिंदूरी, गेरुआ, सफेद तथा काले रंग का होता है। यह एक तरह की लकड़ी होती है जो समुद्र के अंदर पाई जाती है। मूंगा रत्न के फायदे। मूंगा जातक की याददाश्त को तेज करने में मदद करता है और व्यक्ति का ध्यान कई गुना बढ़ाता है। किसी व्यक्ति को खून से संबंधित कोई रोग है जैसे एनीमिया, ल्यूकेमिया और यहां तक कि रक्त कैंसर को भी ठीक करने में मदद करता है। मूंगा आलसीपन और बेचैनी को दूर करने में भी मदद करता है, जिससे इंसान तरोताजा और सक्रिय रहता है। यह रत्न प्रशासन, आर्मी, पुलिस, मेडिकल क्षेत्र, इंजीनियर कार्य इत्यादि क्षेत्र में सफलता पाने में मदद करता है। शुगर रोगी अगर मूंगा धारण करेंगे तो उनका शुगर कंट्रोल में बना रहेगा। जिनके मांसपेशियों में दिक्कत रहती है उन्हें मूंगा धारण करने से लाभ मिलता है। मूंगा रत्न को कब और कैसे धारण करें? मूंगा रत्न को किसी भी शुक्ल पक्ष के मंगलावर के दिन चित्रा या मृगशिरा नक्षत्र में सूर्य उदय होने के बाद रत्न की प्राण प्रतिष्ठा करने के बाद धारण करना चाहिए। मूंगा रत्न को पूजा पाठ वाले स्थान पर लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उसके ऊपर रख दें। उसके बाद जोत और धूप जलाकर एक कटोरी में पंचामृत लें। पंचामृत बनाने के लिए घी, दूध, शहद, शक्कर, दही लें और दूसरी कटोरी में गंगा जल लें। इसके बाद इस मंत्र का 108 बार जाप करें। ओम क्रा क्री क्रौ सभौमाय नम मंत्र जाप पूरा होने के बाद अंगूठी उठाकर पहले पंचामृत से धो लें। उसके बाद गंगाजल से धोकर धूप तथा दीप के ऊपर से सीधी तरह घुमाकर ओम क्रा क्री क्रौ सभौमाय नम मंत्र बोलते हुए सीधी हाथ की छोटी उंगली के पास वाली अंगुली में धारण कर लें। मूंगा रत्न को किस धातु में और कितने रत्ती का धारण करें? मूंगा रत्न को सोने, चांदी या तांबे की धातु में धारण कर सकते हैं, पर मूंगा रत्न का सबसे अधिक लाभ तांबे की धातु में पहनने से होता है। मूंगा रत्न तांबे की धातु में अधिक प्रभावशाली होता है। रत्न हमेशा शरीर के वजन के हिसाब से धारण किया जाता है, पर मूंगा रत्न कम से कम छह से आठ रत्ती का धारण करना चाहिए।